दोस्तों ये LG का 32 इंग का LED है ये LED जब हमारे पास आया हुआ था तो उस वक्त इसमें स्क्रीन में सब पट्टा पट्टा दिख रहा था स्क्रीन में पट्टा पट्टा दिख रहा था कुछ टिक्चर नहीं आ रही थी और आवाज आ रही थी तो हमने चेक किया इधर वीजियल वोल्टेज भी कम बता रहा था वीजियल वोल्टेज माइनस सिक्स वोल्ट होना चाहिए जबकि चार वोल्ट बता रहा था वीजियेज 32 वोल्ट होना चाहिए तो 16 वोल्ट बता रहा था तो हमने यह स्टिप निकाला तो वोल्टेज सब बराबर हो गया तो हम सको ये कन्फर्म हो गया कि अपनी आगे की सर्किट काम कर रही है शॉर्टिंग स्केलर में है या कफ वगरा में है तो हमने ये सब इस्क्रू कोला खोलने के बाद ये जो लेफ्ट साइड का कफ है उसको हमने खोला देखा तो उसमें स्पार्क था तो स्पार्क वाला जो हिस्सा किनारे का था कफ का उसको हमने बलेड से बारीक सा जितना स्पार्क हुआ था वो कट करके निकाल दिया उसके बाद हमारी टीवी ओके हो गई दोस्तों अगर हम यह वीडियो पूरा बनाते बनाते तैयार करेंगे तो काफी आपका टाइम जाएगा और अच्छा भी नहीं लगेगा हमारा भी वक्त जाएगा और आपका भी वक्त काफी जाएगा इसके लिए हमने थोड़ से वक्त के लिए हम जो बनाते हैं उसका फाउल बता देते हैं देखिए दोस्तो अभी टीवी अपना ओके हो गया अगर दोस्तो अगर हमारा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें शेयर करें सबस्क्राइब करें